हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे Vodafone Idea की। Vodafone Idea जो कि ऊपर के लेवल से नीचे आता हुआ नज़र आ रहा है और एक अहम सपोर्ट को उसने तोड़ दिया है, तो स्टॉक कहां तक नीचे जा सकता है उसके ऊपर बात करेंगे। क्या वो सपोर्ट लेवल बनता है और क्या टारगेट्स बनते हैं उसके ऊपर बात करेंगे, कैसा चार्ट स्ट्रक्चर है। तो देखिए Vodafone Idea जिसका चार्ट हमने यहाँ लगा रखा है, वनडे का चार्ट है और आर एस आई देखिए सबसे पहले 34.84 का है, जो कि वीक स्ट्रक्चर को शो करता है कि स्ट्रेंथ अब लूज होती हुई नज़र आ रही है। अगर हम बात करें जिस की बात मैं कर रहा हूं कि इसने एक अहम लेवल को ब्रेक कर दिया है, तो आप देखेंगे एक ग्रीन लाइन हमने यहाँ पर लगा रखी है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर देखिए इस वाली लाइन के ऊपर लगभग स्टॉक ने काफ़ी बार यानी आठ रुपये चालीस पैसे के आसपास स्टॉक ने काफ़ी बार सपोर्ट लिया है और आठ रुपये चालीस पैसे को काफ़ी टाइम से ब्रेक नहीं किया था। अब यहाँ पर जो है आठ रुपये चालीस पैसे को ब्रेक करके आठ नौ रुपये चालीस पैसे, सॉरी आठ रुपये नहीं, नौ रुपये चालीस पैसे को ब्रेक नहीं किया था और नौ रुपये तीस पैसे की अब क्लोजिंग देता हुआ नज़र आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर क्लियरली इस वाली लाइन को इसने ब्रेक कर दिया है जो कि नौ रुपये चालीस पैसे की बनती है। अब नौ रुपये तीस पैसे के आसपास स्टॉक जो है काम कर रहा है। अब जो है ऊपर की देखेंगे एक डाउनवर्ड जो डायरेक्शन है वो इस टाइप से बन रही है और इस लाइन को ये स्टॉक जो है एक रजिस्टेंस की तरह ले रहा है और इसे ब्रेक नहीं कर पा रहा है किसी भी एंगल से, क्योंकि इसे अगर ब्रेक करता है तभी स्टॉक ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। आपको पोजीशन इसके अंदर तभी बनानी है जब इस लाइन के ऊपर स्टॉक चलना स्टार्ट हो या फिर इस लाइन के ऊपर आना स्टार्ट हो। ये पहले जो सपोर्ट थी नौ रुपये चालीस पैसे की, अब एक रजिस्टेंस की तरह काम कर सकती है। अगले दो दिन में अगर ये स्टॉक कल या परसों में इसके ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करता है तब तो काफ़ी अच्छा है। नौ रुपये चालीस पैसे के अगेन ऊपर आ जाए और क्लोजिंग दे नौ रुपये चालीस पैसे के ऊपर की, तब तो काफ़ी अच्छा है। अदरवाइज अगर ये स्टैंड करता है नीचे ही नौ रुपये चालीस पैसे के नीचे की क्लोजिंग देता है तो ये स्टॉक जो है अगेन काफ़ी वीक होता हुआ नजर आएगा, जो कि इसे आठ रुपये साठ पैसे तक भी ले जा सकता है। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए। नौ रुपये चालीस पैसे के नीचे की क्लोजिंग अगर अगले दो दिन भी आती है, यानी उसके नीचे ही ये स्टेबल होने की ट्राई करता है इस लाइन के, तो ये स्टॉक आठ रुपये साठ पैसे को टच करता हुआ नज़र आ सकता है। सेकंड, ये अगर अपनी इस लाइन के थ्रू ही नीचे जाता है, मतलब कि इसको क्रॉस नहीं कर पाता है, तो भी ये स्टॉक जो है काफ़ी वीक हो सकता है। तो इन लाइंस के ऊपर आपको नज़र रखना है। अगर आप इसके अंदर किसी भी टाइप की ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बिल्कुल इन लाइंस को नज़र रखिए, इन लेवल्स को ध्यान रखिए। नौ रुपये चालीस पैसे का एक अहम लेवल था जो हमने पहले भी बताया था कि इस लेवल को इसे ब्रेक नहीं करना है। तो अगर इस लेवल को ये मेंटेन कर लेता है अगले एक या दो दिन में तब तो अच्छा है, अदरवाइज ये स्टॉक जो है आठ रुपये साठ पैसे के तरफ जाता हुआ नजर आएगा और ये जो लेवल है फिर एक अच्छा खासा रजिस्टेंस की तरह काम करेगा। नौ रुपये चालीस पैसे को क्रॉस करना थोड़ा सा इसके लिए मुश्किल होता हुआ नजर आएगा। सेकंड, इस लाइन के ऊपर बिल्कुल नज़र रखिए, जब तक इस लाइन के नीचे ये स्टॉक काम कर रहा है ये वीक होता हुआ नजर आएगा। हो सकता है इसी टाइप से स्टॉक जो है नीचे जाता हुआ नजर आए। जब ये इसके ऊपर ब्रेकआउट देना स्टार्ट करेगा तब एक अच्छी मोमेंटम इसके अंदर बनता हुआ नज़र आ सकता है। अब पहला लेवल आपको जो देखना है ऊपर की साइड नौ रुपये चालीस पैसे की क्लोजिंग ही देखना है कि इसके ऊपर क्लोजिंग आती है तब काफ़ी अच्छा है, तब स्टॉक जो है नौ रुपये नब्बे पैसे तक जाता हुआ नज़र आ सकता है, देन दस रुपये पचास पैसे तक भी जा सकता है। बट नीचे के लेवल अगर नौ रुपये चालीस पैसे की क्लोजिंग नीचे रहती है तब आठ रुपये साठ पैसे तक स्टॉक जो है जाता हुआ नज़र आ सकता है। अगर वीकली टाइम फ्रेम पे देखें तो आर एस I forty one के आसपास की है, यहाँ पर भी जो चार्ट स्ट्रक्चर है काफ़ी ज़्यादा वीक है। आप देख सकते हैं जिसकी मैं बात कर रहा हूँ क्लियरली इस यहाँ पर भी वीकली कैंडल्स इसके ऊपर ही बंद होती हुई नजर आई थी। ये पहली कैंडल है जो इसके नीचे आती हुई नज़र आ रही है। इसके बाद देखिए मंथली चार्ट के ऊपर जो आर एस आई है forty five point five seven की है, यहाँ पर भी चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी वीक होता हुआ नज़र आ रहा है। तो बिल्कुल ध्यान से इसके अंदर ट्रेडिंग कीजिए, इन्वेस्टमेंट का कोई नज़रिया इसके अंदर नहीं बनता है, बट आप अगर इसके अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टिक स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेडिंग कीजिए और छोटी क्वांटिटी में ही ट्रेडिंग कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।